omshanti. तो जैसे कल भी बताया, ब्राह्मणों के प्रोग्राम्स तो पल पल चेंज होते रहते हैं, है ना? तो वैसे तो अनाउंसमेंट कुछ और हुई थी और हमारे बीच में कोई और आकर पहुँचे हैं। तो कौन पहुँचे हैं हमारे बीच में? हाँ, इस कलयुग के अंत में भी हिमाचल प्रदेश, जिसको देवभूमि कहा जाता है, ऐसी देवभूमि से निकले ईश्वर के अनमोल रतन आदरणीय राजयोगी भ्राता सुशील भाई जी हम सबके बीच में हैं। हम एक हाथ हिलाकर आपका स्वागत करते हैं, सत्कार करते हैं, अभिनंदन करते हैं। आप 1995 में, अर्थात आज से लगभग 26 वर्ष पूर्व इस ज्ञान में आए और 1999 में थोड़े ही साल के बाद आप समर्पित हुए बाबा के मधुबन हेडक्वार्टर में। लौकिक में आपने 14 साल तक इलेक्ट्रॉनिक टेक्नीशियन के रूप में जॉब की और फिर तो बाबा के घर में आ गए और यहाँ पर हमारे भ्राता अवतार जी के साथ मीडिया, पब्लिक रिलेशन और सोशल विंग की सेवाएं मुख्य रूप से देखते हैं। और हमारा जो मधुबन में सुबह पुरुषार्थी ग्रुप की मीटिंग होती है, अव्यक्त हर प्रकार से बाबा की मुरलियों पर जो चर्चाएं करते आपस में, मुरली की रिवीजन करते हैं, उस ग्रुप के भी आप मुख्य मेंबर हैं। तो आज जो कल बाबा ने मुरली चलाई, उस मुरली की हम रिवीजन करेंगे, क्योंकि बाबा कहते हैं ना, मुरली से प्यार है तो ही समझेंगे मुरलीधर से प्यार है, है ना? तो अगर मुरलीधर से प्यार है, माना उसकी मुरली से भी हमें उतना ही प्यार रखना होगा। और जिसको कहते हैं तुरंत दान महापुण्य, ऐसे नहीं मुरली सुनी आज और उसको मंथन करेंगे बरसों बरसों बाद, नहीं, जो बाबा ने जब कहा उसी पर उसी समय चिंतन मंथन करके प्रैक्टिकल में करते हैं, तो जैसे तुरंत दान महापुण्य का फल है, बाबा भी उसका हमें बहुत फल देता है कि हम जैसे कल भी बाबा ने कहा ना, बाप ने कहा और बच्चों ने किया, तो ये हमें करना होगा। तो कैसे हमें Avyakt Murli Revision करनी होती है और क्या उसके फायदे हैं, वो हमें सुशील भाई बताएंगे कल की मुरली को लेकर, जो शाम को मुरली चली। तो हम सुनते हैं सुशील भाई से।
omshanti. बाबा, मुरली और मधुबन, ये तीन ब्राह्मणों के क्या हैं? रतन हैं। मधुबन में तो बिना ज्ञान के भी बहुत सारे लोग आते हैं, लेकिन जब तक ज्ञान समझ में नहीं आता तो उतना उनको महत्व नहीं होता है। कल भी बाबा ने मुरली में कहा, मधुबन सोन्नति का स्थान है। तो जब भी हम इस धरा पर आते हैं, इस धरा पर आने से हमारे जो स्वभाव का बदलाव, वृत्तियों का बदलाव, संस्कारों का बदलाव बहुत फास्ट गति से होता है, अगर अटेंशन रखेंगे तो, अदरवाइज पतन भी हो सकता है। जैसी हमारी दृष्टि होगी वैसी हमारी वृत्ति होगी। लास्ट संडे की मुरली बाबा ने कहा, यथार्थ स्वोन्नति का चश्मा वो हमने कैसे पहना हुआ है, कौन सी हमारी दृष्टि है, कैसा हमारा एटीट्यूड है, कैसे हमारे विचार हैं, कैसा हमारा व्यवहार है, कैसी हमारी चलन है। वो बदलाव हमें स्वयं ही स्वयं ही करना पड़ेगा। बाबा भी हमारे ऊपर हाथ रख दे तो भी बदलाव नहीं होगा, वो जो कहेगा वो करना पड़ेगा। नहीं तो कई दफ़ा भक्ति की परंपराएं भी ज्ञान में चलती रहती हैं, दृष्टि दे दो, है ना, कुछ न कुछ अपेक्षाएं रहती हैं। जैसे आज का स्लोगन था ना, कौन सा स्लोगन था? हाँ, खुशी के खजाने से संपन्न कौन नहीं हो सकता जो मांगता है। तो बाबा ने जन्मते हम सबको अपनी सारी प्रॉपर्टी के हकदार बना दिया, वारिस बना दिया। लेकिन सारा खेल दो शब्दों पर ही आधारित है, स्मृति और विस्मृति। जब जब हम स्मृति में रहते हैं तो हमारी स्थिति समर्थ रहती है, शक्तिशाली रहती है, खुशी वाली रहती है, हल्की रहती है, उड़ते रहते हैं, मौज में रहते हैं। लेकिन जैसे विस्मृत हुए तो तब तो बात ही मत पूछो, उसके तो हम सभी अनुभव ही हैं। बाबा ने कहा ना, मुरझाया हुआ चेहरा अच्छा लगता है, मुस्कुराता हुआ।
क्योंकि ये ज्ञान, सारे ज्ञान का सार क्या है? खुशी। हम इतना पुरुषार्थ किस लिए करते हैं? क्या ज़रूरत है करने की? किस लिए करते हैं? खुशी के लिए। तो ये खुशी का स्रोत है। हमारे पुरुषार्थ का जो सार है, निचोड़ है, वो हमारे चेहरे पर स्पष्ट रूप से दृष्टिगोचर होना चाहिए। जैसे बाबा ने कहा संगम का समय है ये, क्या करो इसको, ये सबसे श्रेष्ठ खजाना है ये। तो ऐसे समय पर अपने चेहरे से भरपूरता की झलक दिखलाओ। भगवान हमको इतने खजाने बांटे जा रहा है, बांटे जा रहा है, बांटे जा रहा है। यदि हमारे जीवन में उस अनुपात से परिवर्तन नहीं हो रहा है, बदलाव नहीं हो रहा है, तो अंदर में बड़ा दुख होता है, उदासी रहती है, है ना। जैसे मुरली तो सुनते हैं हम, जैसे कल भी सुनी है, कल बाबा ने कहा, जो बहन जी ने रिपीट किया, बाप ने कहा और बच्चों ने किया, लेकिन कहाँ तक हम करते हैं? मिलन तो मनाया हमने, खुशी खुशी मना लिया, लेकिन असली मिलन तो मिलने के बाद शुरू होता है। जब बाबा चले जाते हैं उसके बाद शुरू होता है कि जो वो दे के गया है उसको हम कितना दोहरा रहे हैं, रिपीट कर रहे हैं, अपने संस्कारों में समा रहे हैं, चर्चा कर रहे हैं, उसके ऊपर चिंतन कर रहे हैं, मनन कर रहे हैं। पुरुषार्थ सब वहाँ से चालू होता है। क्लास सुनना पुरुषार्थ नहीं है, क्लास सुनने के बाद उसको अप्लाई करना वो पुरुषार्थ है। तो बहुत सारी बाबा ने मुरली में कल बातें बताई है, चर्चा करेंगे हम सभी, क्योंकि बाबा ने कहा अपने आप पर तरस करो। आज की मुरली में था, बाप तुम बच्चों पर तरस करते हैं, क्यों? क्यों करते हैं तरस? पापों का बोझा बहुत है, सिर पर पापों का बोझा बहुत है और मौत सामने खड़ा है, जमघटों की फांसी लगने वाली है, इसलिए बाप को तरस पड़ता है। अगर हम कोई स्मृति में नहीं रहेगा तो बदलाव कैसे आएगा? वो तरस कहाँ वहीं का वहीं रह जाएगा, वो कागज़ तक ही सीमित रह जाता है, हमारे जीवन में नहीं आता। उसको अंगीकार करने के लिए, उसको आत्मसात करने के लिए कुछ तो अटेंशन रखना पड़ेगा, क्योंकि बाबा ने कहा संसार में बहुत बहुत क्या बढ़ने वाला है, आज की आजकल के हालातों अनुसार टेंशन बहुत बढ़ने वाला है। इसलिए आप बच्चे क्या करो, सेवा की तैयारी करो। वो सेवा बहुत बढ़ने वाली है और बढ़ी रहा टेंशन। सब इसी तरह इस बात से तो अच्छी तरह परिचित हैं कि जिस दौर से संसार गुजरा है, जिस मोड़ पर संसार खड़ा है, उनको देखकर तो हम सभी समझ सकते हैं, है कि किस, किन परिस्थितियों से आत्माएं गुजर रही हैं, उनमें शक्ति नहीं है वो। तो उनमें शक्ति भरने के लिए हमको पहले से बहुत बहुत तैयारी करनी पड़ेगी। जो बाबा ने कहा आपको देखते उनके दुख दर्द दूर हो जाएं, वो खुशी में आ जाएं, तो हमें कितना भरपूर होना पड़ेगा। इक्वल टू बाप समान। बताया ना टीचर बहन से, टीचर बहनों से मुलाकात, क्या कहा बाप ने टीचर बहनों को? टीचर्स था, फीचर से फ्यूचर, और टीचर्स बाप समान ड्यूटी पर हैं। तो बाप टाइम वेस्ट करता है, तो हम सभी तो टीचर ही है ना, तो हम कितना टाइम वेस्ट करते हैं, कितना सफल कर रहे हैं। हमारे संकल्प जो बहुत बड़ी ऊर्जा है, शक्ति है, एक एक संकल्प हमारे भाग्य का निर्माण करता है। वो संकल्प हमारे कहाँ जा रहे हैं? वो संकल्पों की एनर्जी हमारे पास, उसका हम संरक्षण कर रहे हैं, उसको बचा रहे हैं। कौन कौन से संकल्प हमारे बुद्धि रूपी पात्र में हैं? आज ही बताया, शेरनी का दूध सोने के बर्तन में टिकता है, परम पवित्र। बाबा ने कहा ना आज तुम कि ब-, तुम बच्चे अभी पवित्र आत्माएं बनते हो, संपूर्ण पवित्र, निर्विकारी, विकारी संसार से तुम निकल चुके। तो क्या हमारा वो बुद्धि रूपी पात्र उतना सोने जैसा बन रहा है जो ज्ञान रत्न ठहर सके? इसके लिए विदेशियों से मुलाकात, बाबा ने कहा कि रोज क्या करो, सोते समय जो सुना उसको इमर्ज करो, और फिर क्या करो उसके बाद? हाँ, रात को सोते समय इमर्ज करो, फिर स्वप्न में भी दोहराते रहो, नींद में भी दोहराते रहो, फिर सुबह सुबह याद करो। और लंबे समय से हमने देखा है, अगर हम ज्ञान चर्चा में कर लिप्त रहते हैं, अच्छा मनन चिंतन करते हैं, कुछ लिखते रहते हैं, सेवा में बिजी रहते हैं, किसी को ज्ञान सुना रहे हैं, तो सपने भी वैसे ही आते हैं। और दिन में अगर गपशप मार रहे हैं, कुछ पिकनिक की योजनाएं बना रहे हैं, कई तरह के अपने को बिजी रखने के प्रोग्राम बना रहे हैं, तो उसका प्रभाव तो हमारी नींद पर पड़ता है। लंबे समय तक रात को हमको नींद क्यों नहीं आती है? क्योंकि मन टुकड़े टुकड़े हुआ पड़ा है, इसलिए रात को एकत्रित नहीं होता मन। रात को वो संकल्पों के टुकड़े टुकड़े फिर बिखरते हैं, कभी मन उधर जा रहा है, कभी उधर जा रहा है, कभी उधर जा रहा है, कभी उधर जा रहा है, पकड़ में नहीं आता है। नींद कब आती है? जब मन स्थिर होता है।
तो मन की स्थिरता कैसे बढ़ेगी? कैसे बढ़ेगी? मन मना भव से। तो युक्तियां तो खुद को हमको निकालनी पड़ेंगी। आज बाबा ने कहा ना, अच्छा बिजनेसमैन कौन है? तुम हो बड़े ते बड़े बिजनेसमैन। बिजनेसमैन वो अच्छा है जो अपने को बिजी करना जानता है, लेकिन कहाँ बिजी करते हैं ये हमको देखना है, है ना। जो संसार में बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं वो टाइम वेस्ट करते हैं? ऐसे थोड़े इतनी उन्होंने बड़ी बड़ी उपलब्धियां हासिल कर ली हैं, टॉप टेन में आ गए, टॉप फाइव में आ गए, कुछ तो किया ना। तो बाबा तो हमको संबोधित कहते हैं, तुम तो संसार के सबसे बड़े ते बड़े बिजनेसमैन हो, तुम्हारा एक एक संकल्प, एक एक सेकंड कितना अमूल्यवान है। जो बच्चे अटेंशन रखते हैं, बिजी रहते हैं, वो सदा भरपूर रहते हैं, पद्मा पद्मपति वो बनते हैं। तो करना तो हमको खुद को ही पड़ेगा। तो मुरली जो है ना वो हमारा श्वास है, लेकिन इस पर थोड़ा अटेंशन देना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ बुद्धि स्थिर करने में बहुत मेहनत तो लगती है, बिना मेहनत होगा कुछ नहीं है। क्योंकि बुद्धि को जो दूसरी आदतें पड़ी हैं, मन बुद्धि वहाँ वहाँ खींच के बाहर चला जाएगा। कुछ देखने की आदतें हैं, कुछ सुनने की आदतें हैं, कुछ सुनाने की आदतें हैं। बीती बातों को अगर हम सारे दिन का विश्लेषण करें तो अधिकतर तो हमारे वही संकल्प होते हैं जिनकी जीवन में आवश्यकता ही नहीं है। वही संकल्प हमारी ऊर्जा को नष्ट कर देते हैं। एक्स्ट्रा सोचते रहते हैं, ज़्यादा सोचने की आदत ये भी मन को अस्थिर कर देती है, मन को भटकाती है। तो मुरली एक ऐसी चीज़ है जो हमारे मन को स्थिर कर देती है, एकाग्र कर देती है, खुशी से भरपूर कर देती है। जीवन में खुशी कब आती है? जब हम जो हमने लक्ष्य रखा है उस पर अग्रसर रहते हैं तो हमको खुशी मिलेगी। अगर हमें असफलता भी मिल रही है लेकिन फिर भी खुशी गायब नहीं होगी, क्योंकि हमारी यात्रा तो कायम है, चल रहे हैं हम उस पर। संसार में कितने ऐसे आविष्कारक हुए हैं जिन्होंने कितना प्रयास किया, कितने वर्षों वर्ष लगा दिए, असफलता मिली, असफलता मिली, लेकिन कोशिश उनकी कभी भी उन्होंने हटा, कोशिश से हटे नहीं, पाँव पीछे नहीं हटाए, लगे रहे, लगे रहे। तो हम तो पूरे संसार को परिवर्तन करने की जिम्मेवारी बाबा ने हम बच्चों पर रखी है। भगवान ने हमको चयन किया है, तो उसके चुने हुए में कुछ कोई मिस्टेक हो सकती है, कोई गलती हो सकती है, लेकिन हम अपने आप को गलत सिद्ध करते रहते हैं। बाबा जो भी टाइटल देते हैं वो स्वीकार कहाँ करते हैं।
वो केवल वहाँ तक ही सीमित रहता है, ऊपर ऊपर ही, हमारे जो सब कॉन्शियस माइंड में नहीं जाता है वो, क्योंकि उस पर हमने गहराई से चिंतन नहीं किया है, देखा नहीं है। संस्कारों को बदलने का हमने हल्का हल्का प्रयास किया है। बिना साधना के संस्कार परिवर्तन नहीं होते हैं। बार बार उसका अभ्यास करना पड़ता है। अभ्यास करना, क्यों बाबा कहते बार बार ड्रिल करो, क्या जरूरत है ड्रिल करने की? ऐसे थोड़ा कह दिया उसने, कुछ तो है ना उसमें गणित, कुछ मैथमेटिक्स तो छिपा हुआ पीछे है ना। संसार में भी देखते हैं, सबने रामायण महाभारत देखी होगी, रामायण देखी होगी, राम सीता लक्ष्मण जी का रोल था, है ना। कुछ दिन पहले एक न्यूज़ आई थी या एक छोटा सा क्लिप आया था, तो राम जी किसी जो राम अरुण गोविल कहीं दूसरी जगह वो फिल्म की करने के लिए थे, शूटिंग करने गए थे, तो कहीं स्टेज के पीछे बैठ के सिगरेट फूक रहे थे। बहुत पहले की बात है, आया था ना कहीं, हाँ। तो जो साउथ वाला भाई था उनके पर्दे के पीछे उन्होंने उसको देख लिया, तो उन्होंने साउथ की भाषा में, अपनी भाषा में उसको खूब बोला। अब वो उनको तो समझ में नहीं आया, लेकिन उनको इतना समझ में आया कि इन्होंने गालियाँ दी है मुझे। तो फिर बाद में दूसरे भाई ने आके बताया कि आपको तो हम राम मानते हैं और आप सिगरेट फूक रहे इधर बैठ के। तो उनको मन में लग गया, तब से सिगरेट छूट गया। माना संसार उनको कितनी ऊंची नज़रों से देख रहा है और वो क्या कर रहा है। तो एक संसार के जिसको भगवान का भी परिचय नहीं है, एक छोटी सी बात इतना मन में धक्का दे दे। हमें तो रोज भगवान कहते हैं तुम मीठे बच्चे हो, मीठे बच्चे हो, मीठे बच्चे हो, लेकिन वो मिठास आती नहीं है। नहीं, मिठास तो आती है, सब मीठे हैं, आप बहुत मीठे हैं सभी। तो सोमान का अभ्यास बार बार करना पड़ेगा। कोई भी सोमान लेके उस पर चिंतन करना, लंबे समय तक उसको खींचना है, क्योंकि बिना ज्ञान के योग करेंगे ना भारी लगेगा, नींद आएगी, रिफ्रेश नहीं होंगे वो। ज्ञान से बुद्धि को भरपूर करना है। ज्ञान एक रोशनी की तरह काम करता है। योग तो यात्रा कहा जाता है, बिना रोशनी के यात्रा करेंगे तो अंधकार आएगा, संकल्प नहीं आएंगे। जब भी हम किसी यात्रा पर जाते हैं अंधकार में क्या होता है, रोशनी तो करनी पड़ती ना। अगर बिना रोशनी यात्रा करेंगे तो भटकेंगे, कुछ भी जानवर भी आ सकता है। इसी तरह से बिना ज्ञान के अगर योग में हम बैठते हैं तो वो एक्सीडेंट होने की पूरी संभावना है, अर्थात हमारे संकल्प कहीं ना कहीं टकराते रहेंगे। बैठे होंगे हम यहाँ, लेकिन मन बुद्धि कहीं जा रहा है, कहीं जा रहा है। ज्ञान तो है लेकिन संसार का ज्ञान है, वो वाला ज्ञान है जो पतन करता है। तो ये जो ज्ञान है एक रोशनी की तरह कार्य करता है, हमें सुजाग करता है, सचेत करता है, एकदम अंदर में आत्मा में ऊर्जा भरता है, शक्ति भरता है। मुरली पढ़ना भी योग से कम नहीं है।
योग से कम नहीं है मुरली पढ़ना भी। दादियाँ इतनी बारी कितना दादी जानकी जी बताते इक्कीस बार मुरली क्यों पढ़ते थे इतनी बारी? क्योंकि मन बुद्धि कहीं भटके ना। मुरली में एनर्जी है, शक्ति है, चोप चीनी की तरह बाबा जो कहते हैं, खुराक है वो, उससे हमको ज़्यादा लगाव चाहिए। इसलिए बाबा कहते हैं ना, मुरली से प्यार माना मुरली दर से प्यार। मुरली एक ऐसी लाठी है जो सीधा आपको स्वर्ग में पहुंचा देगी। मुरली अशरीरी बनाने का एक सहज माध्यम है, क्योंकि जब भी हम उसको स्टडी करते हैं तो हमारा ध्यान सब बातों से हट जाता है, उसी मुरली में लगा रहता है। कोई देहधारी भी याद नहीं आएगा उसमें, हमको अपनी देह की सुध बुध भूल जाती है। क्योंकि ज्ञान कहाँ से आ रहा है? निराकारी दुनिया से। निराकारी दुनिया का ध्यान ज्ञान हम आत्माओं को भी शरीर से निराकार कर देगा, अशरीरी कर देगा। वो एनर्जी है, इसमें ताकत है। कहाँ से अवतरित हो रहा है? परम धाम से, शांति धाम से। बुद्धि वहीं जाएगी सारी। अगर मुरली में संसार का ज्ञान भी होता है तो सारा ज्ञान उसमें उसमें दोष होता है सारा, कौन कौन सा उसमें नुकसान है, डैमेजेस हैं, तो उसको हमको पता है। वहाँ से फिर वैराग्य के बीज जागृत होते हैं। जैसे बाबा कहते हैं ये पुरानी दुनिया सड़ी हुई दुनिया है, तो उसे प्यार होगा पुरानी दुनिया से हमको? क्या वैराग्य के बीज हैं उस मुरली में? अगर वो बीज हमने वहाँ से लेकर अपने धरनी पर अंकुरित डाले नहीं तो अंकुरित कहाँ से होंगे वो? मुरली में मुरली में साधना है, वैराग्य है, पवित्रता है, हर चीज़ उसमें समाई है, खजाने हैं, सर्व खजानों से संपन्न है वो मुरली। एक मुरली माना भगवान, तो चार पेज की मुरली, उसको मुरली नहीं समझना, सीधा भगवान ही समझ लेना हो, क्योंकि बाबा तो चले गए, बाकी हमारे सामने क्या है, वो ही मुरली है। और आने वाले समय में ऐसा भी होगा कि मुरली भी नहीं मिलेगी, उसमें तो ऐसा भी आने वाला है। देख रहे हैं संसार में, सबने अभी तो उसका एक्सपीरियंस ही कर लिया, अनुभव तो किया, महसूस तो किया सभी ने। जब लॉकडाउन लग गया क्या हुआ? और आने वाले टाइम में कुछ कहा नहीं जाता, कब भी कुछ भी हो सकता है। पिछले बार तेईस तारीख की मुरली में था, अव्यक्त वाणी में, शरीर का कोई भरोसा नहीं है, समय का कोई भरोसा नहीं है, कुछ भी हो सकता है। तो मुरली का ज्ञान हमारी बुद्धि में इतना होना चाहिए कि हम कहीं भी चले जाएं, भले हमारे पास मुरली हो, मोबाइल हो, ना हो, कुछ हो, लेकिन ज्ञान बुद्धि में रहना चाहिए। इसलिए कहा बाबा कहते हैं ज्ञान टपकता रहना चाहिए बुद्धि में। देखना है कि सवेरे जो कलश हमने धारण किया था उस कलश में कितने रत्न हैं, कहीं अपहरण तो नहीं हो गए, कहीं वो किसी ने निकाल तो नहीं लिए। फिर शाम को देखा कलश खाली है या कलश है ही नहीं ऊपर, तो देखना है उस कलश में हमने कितने ज्ञान रत्न भरे हैं, क्योंकि इस कलश के अंदर ना बहुत कुछ भरा हुआ पहले का भी, और उसको हम निकालना नहीं चाहते हैं।
क्योंकि लंबे समय के हम हमारे संस्कार हैं, वो आदत पड़ी है और आदतों से छूटना मुश्किल है। इसलिए जगदीश भाई जी कहते थे ना, छोटे छोटे धागों का रस्सा बना उसका टूटना मुश्किल, आदत हो गई पक्की उसका छूटना मुश्किल। तुमको नई आदतों का निर्माण करना है। मुरली को अलग अलग तरीके से पढ़ना है, अलग अलग तरीके से देखना है उसको। कोई एग्जाम्पल मेथड हो सकता है, कौन कौन से उसमें पात्र हैं, कौन सा समय है, कौन सी परिस्थितियाँ चल रही हैं, है ना। अभी जैसे हम यहीं बैठे हैं, अभी यहीं बैठे बैठे टाइम ट्रैवलिंग करेंगे। कल शाम को हमने मुरली सुनी थी, सभी वहाँ चले जाओ। कहाँ सुनी थी? ओम शांति भवन। ये टाइम ट्रैवलिंग का अभ्यास भी मन को एकाग्र कर देता है। क्या सुना, कहाँ बैठे थे सभी अपने अपने को मर्ज को, कौन सी चेयर पर बैठे थे, कितने बजे बैठे थे, मुरली कितने बजे स्टार्ट हुई थी, कितने बजे हुई थी? साढ़े छः बजे। कितना समय बाबा ने दृष्टि दी, वो सभी मर्ज करो। ये टाइम ट्रैवलिंग है, ये मन को भागने नहीं देगा कहीं। मन को वही सुख फील होगा जो हमने उस समय किया था। कौन से महावाक्य शुरू थे, स्टार्टिंग कहाँ से हुई थी? आज क्या, आज मंगलवार है। <laughs> क्या था आज, क्या है? हाँ, आज सर्व खजानों के मालिक क्या कर रहे हैं? सर्व खजानों से संपन्न बच्चों को देख रहे हैं। तो क्या क्या देखा? बाबा को देख के बाबा के मन में क्या हुआ? बाबा के मन में लड्डू फूटे एकदम। मेरे बच्चे बाबा सामने बैठे हुए हैं, ये बेचारे भटक गए थे, तड़फ रहे थे, धक्के खा रहे थे, कहाँ पड़े थे गंद में, अब ये मेरे सामने आ गए। तो बाबा के भाव कितने ऊंचे हो जाते हैं, क्योंकि उसको अपने बच्चे मिल गए इतने सालों के बाद। फिर बाबा ने क्या देखा, मिलने के बाद बच्चों के चेहरे पर भी चमक आ गई, चमक में चमक, भरपूरता की चमक, ये चमक सदा चमकती रहे कि यहाँ वहाँ तक ही नहीं रहे, वो चमक सदा रहे, कायम रहे। तो टाइम ट्रैवलर हम जाते हैं ना, तो पूरा मन बुद्धि वहीं एकाग्र हो जाता है और वही फीलिंग होगी जैसे बाबा बिल्कुल सामने है। जैसे हम किसी स्वप्न में खुद जागते जागते सोचते रहते किसी के बारे में, ऐसे सोचना। योग क्या चीज़ है? योग ऐसा नहीं कि सीधा परमधाम ही पहुंच जाए, उसके बीच में बहुत सारी बातें हैं। परमधाम को नीचे लेके आ जाओ, जरूरी नहीं हमको ऊपर ही पहुंच जाना उसको नहीं, क्योंकि सारा खेल मर्ज और इमर्ज का है। तो यही हमको परमधाम की अनुभूति कर लेनी है। तो बाबा ने कल क्या क्या बोला मुरली में, अभी आप सुनाओ। अभी बहुत सारी बातें हैं। खुश रहना है, खुश रहना है, तो ये तो बाबा बोल के तो चले गए, लेकिन रहना किसको है, तो कैसे रहना है? वाह बच्चे वाह वाह बोला था। हाँ, और हाँ, कोई भी बात आ जाए लेकिन खुशी गायब ना हो। लेकिन प्रश्न ये है, खुशी आई कैसे? वो तो बाबा बोल के चले गए।
खुशी बांटने से, लेकिन पहले खुशी तो है ही नहीं, बांटेंगे कहाँ से? खजानों को स्मृति में रखने। हाँ, पहली बात है खजानों को स्मृति में रखना, क्या क्या हमको खजाने मिले हैं उसका चिंतन करना है। ज्ञान, योग, धारणा, समय, संकल्प, श्वास, पवित्रता, सुख, शांति, दुआएं खजाना है, संतुष्टता खजाना है, खुशी का खजाना है, पवित्रता का खजाना है, ऐसे सौ खजानों की लिस्ट बनाने की। और जो पहले भी खुद अगर पहले भी लिस्ट बनाई है उसको नहीं देखने का, नई लिस्ट बनानी है। जैसे संडे की मुरली में था, बाबा ने कहा था एक शब्द बहुत प्रिय है, एक बरता, एकाग्रता, एकांत चित्त, एक रस, एक मत, एक धर्म, एक राज्य, एक बल, एक भरोसा, कितने सारे हैं। तो ये हमने वो पहले बनाई थी लिस्ट ये, लेकिन परसों दोबारा फिर से बनाई थी, वो पिछली वाली नहीं देखी। नहीं तो क्या था, बना बनाया माल है हमारे पास, तो उसका कोई फायदा नहीं है, वो तो बीती बीती सो बीती, उस बीती का भी चिंतन नहीं करना, हमको नया माल तैयार करना है, क्योंकि उस समय कुछ और था, अभी कुछ बाबा और टचिंग कराएगा। तो खुशी कैसे रहेगी? एक तो है सर्व खजानों को हम स्मृति में रखेंगे तो, और खुशी कैसे रहेगी? व्यर्थ से, व्यर्थ से मुक्त रहेंगे। ज्ञान का दान, व्यर्थ क्या चीज़ है, पहले व्यर्थ क्या है वो देखना पड़ेगा। जो समर्थ नहीं है वो व्यर्थ है, और जो व्यर्थ है, व्यर्थ नहीं वो समर्थ है। हाँ जी, हाँ, लेकिन खुशी बांटते हैं तो वो घटती नहीं, वो बढ़ती है। हम्म, आबाद रहो, खुशी जैसी खुराक नहीं, खुशी जैसी कमाल नहीं है। और नहीं, खुशी के, खुशी के स्रोत ढूंढिए, कोई पंद्रह बीस ठोस स्रोत होने चाहिए। एक जैसे भाई जी ने बताया, एक तो सर्व जानों की स्मृति रहे, प्राप्तियों की स्मृति रहे। दूसरा खुशी का है सोमान का अभ्यास, सोमान, लेकिन हमको वो वाला काम करना है जिसमें थोड़ा दर्द हो अंदर में। एक है सहज काम से, उसका वो है चिंतन। चिंतन नहीं करना चाहते हम, दूर हटते हैं, पीछे हटते हैं। अपने को काम देना है, एक घंटा बैठ जाओ, कुछ ना कुछ तो लिखो। दो लाइनें लिखते हैं फिर मन भागता है इधर, छोड़ो चक्कर को, बाबा को याद तो करना है, मैं आत्मा हूँ, बाबा के पास चले जाओ परम धाम में, मैं आत्मा परमात्मा का बच्चा हूँ, बस बात यही तो ज्ञान का सार है। लेकिन बदलाव इसमें ताकत नहीं आती इतनी। आत्मा हूँ लेकिन कौन सी आत्मा हूँ, उसको बार बार स्मृति में रखना पड़ेगा। अच्छा, मैं सचमुच आत्मा हूँ तो क्या मैं वो फील कर रहा हूँ? कई बार तो योग में केवल एक ही अभ्यास में बैठ जाना कि मैं आत्मा हूँ, बस परमात्मा के बारे में सोचना ही नहीं है, वो अपने आप स्मृति में आएगा। क्योंकि जब हमारी फ्रिक्वेंसी मैच होने लगेगी तो वो अपने आप उधर की तरफ आकर्षित होगा। हमारी फ्रिक्वेंसी तो बॉडी की तरफ ही रहती है, सोचते रहते हैं उसके बारे में, तो हमको यही देखते रहना केवल, मैं अंदर में हूँ, चमक रहा हूँ या नहीं चमक रहा हूँ, कितनी काले के ऊपर है, कितने उसके ऊपर खाद अभी भी है, कितनी मैल है अभी भी, क्यों नहीं चमक बढ़ रही है, उसी के बारे में सोचते रहना है।
आखिर में आई कहाँ से, कौन कौन से संस्कार मेरे अंदर हैं, कौन कौन सा बदलाव हुआ है, क्या बदलाव होना चाहिए, किस गति से होना चाहिए, क्यों नहीं हो रहा है, कौन कौन से बैरियर है अभी भी, क्या मैं उल्लंघन कर रहा हूँ, और वो हमको ही पता है। तो अपना सूक्ष्म रूप से हमको अपनी जांच करनी है। जब तक हम स्वयं की जांच नहीं करेंगे तब तक हमारे कदम आगे नहीं बढ़ेंगे। और काम बहुत भारी है। दुनिया को बदलना तो बाद की बात है, स्वयं को बदलना भारी पड़ रहा है। सारा काम स्वयं को, स्वयं बदल जाएंगे ना, संसार तो अपने आप बदल जाएगा। वो तो वास्तव में ऊपर वाले का काम है, वो तो हमको बिजी रखने के लिए है। संपूर्ण निर्विकारिता हमको स्वयं को बनाना है, बाकी तो बाबा चुटकी से सारा काम कर देगा। सुप्रीम सोल है वो तो, जब वो समय आएगा तो सेकंड में सारा काम हो जाएगा। दिखाया ना कृष्ण के अर्जुन और संवाद के, अर्जुन कहता था सारा काम तो मैं कर रहा हूँ, वो तो बाद में पता चला किसका चक्कर काम कर रहा था। तो ऐसे हम सोचेंगे हम इतनी सेवा कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, बाद में पता चलेगा कुछ किया ही नहीं वो तो हमने अपने ही कल्याण नहीं किया, अपने पर ही रहम नहीं किया। तो स्वयं पर रहम करना है। तो ऐसे ठोस खुशी के कुछ स्रोत ढूंढने चाहिए। जैसे बाबा ने बताया कल, मधुबन सौ उन्नति का साधन है, तो इस पर हमको चिंतन करना है, कैसे मधुबन सौ उन्नति का साधन है। इस विषय को लेकर जितने दिन हम यहाँ हैं भट्टी में, तीन चार दिन जितने भी हैं, तो इस पर चिंतन करने गहराई से, कौन कौन से साधन है यहाँ। चार धाम, तो चार धाम केवल ये नहीं कि वहाँ परिक्रमा लगा ली, केवल इतना ही यार कर दी कि बाबा की कुटिया में बैठे उदासी खत्म हो गई, इससे कुछ नहीं होने वाला सोचने से, उसके बारे में सोचना पड़ेगा। झोपड़ी पर निबंध लिखिए, ऐसे लिखिए, ये झोपड़ी 1950 में कैसी होगी, 1952 में लगभग यहाँ तो कैसी होगी, हिसाब लगाइए, उससे त्याग जागृत होगा, अंत में लगेगा बाबा किस दशा में उसमें उस झोपड़ी में रहते थे, वो खजूर के पत्ते, कैसी झोपड़ी होगी वो। सुप्रीम अथॉरिटी, सृष्टि का आदि पिता, प्रजापिता ब्रह्मा बाबा उस झोपड़ी में बैठा हुआ, जिसको पूरी सृष्टि का निर्माण करना है, उसने हमको चयन किया है। तो वहाँ जाके उदासी ऐसे थोड़ी नहीं खत्म हो जाएगी कि कहने से मेरी उदासी खत्म होगी। वहाँ चिंतन करना पड़ेगा, उसको स्पर्श करो जाके झोपड़ी को, अभी वो वाइब्रेशन है वहाँ बैठ के देखो अच्छी तरह से, वहाँ बैठ के बाबा की कैसी मानसिकता थी, बच्चों को परिवर्तन करने के अंदर में क्या क्या संकल्प चलते होंगे, नींद फिट जाती थी बाबा कहते मेरी। तो हमको देखना पड़ेगा, बाबा के कमरे में जाओ, वो खटिया एक ही खटिया, वो छोटा सा, तो बाबा कमरा भी बड़ा है, पहले तो छोटा सा होता था, तो जहाँ इतने ब्रह्मा वत्सों ने मिलन मनाया बाबा के साथ। वो ब्रह्मा बाबा की जो कमरा जहाँ बाबा ने सारी शक्तियाँ दादी को बिल की, महसूस करना है कि बाबा ने मेरा हाथ वहाँ पकड़ा हुआ है। कल बताया ना, बाप बच्चों को बधाई देते हैं, मुबारक देते हैं भरपूरता की, खजानों की। महसूस करना है कि बाबा ने मेरा हाथ पकड़ा हुआ है और बधाई दे रहा है कि शाबाश बच्चे, तुम समय वेस्ट नहीं कर रहा है। वो देखना है अपने को। फिर हमको शर्म भी आएगी, समय तुम वेस्ट कर रहा हूँ। लेकिन पॉजिटिव सोचना, हमको समय तो वेस्ट किया ये तो हमको पता है, लेकिन पॉजिटिव सोचना, वहाँ हमको रियलाइजेशन होगा। फिर महसूस करना वो जाके वहाँ हिस्ट्री हॉल में चले जाओ, देखिए वहाँ किस किस के चित्र लगे हुए, कितनी फोटो लगी हो, गिनती करो। वहाँ meditation हॉल में कितनी फोटो लगी, क्या क्या लिखा है इधर सारा देखो। वहाँ हिस्ट्री हॉल में कौन कौन सी दादियों की फोटो लगी है, वहाँ बाहर इक्कीस दादियों की फोटो लगी है, इक्कीस पूर्वजों की, वो सबको देखो, उनके जीवन चरित्र। हाँ, अंदर में फोर्टिफाइड, बाहर में ट्वेंटी वन, बाहर वाले गिनती करके बाहर, हाँ हाँ, तो वो जो बाहर है इक्कीस दादियों के फोटो लगे हुए हैं। मम्मा का फोटो लगा पहला, दूसरा किसका है, जानकी दादी, तीसरा गुलजार दादी, चौथा प्रकाश मणि दादी, पांचवा निर्मल शांता, छठा ब्रजेंद्रा दादी, सातवां चंद्रमणि दादी, आठवां रत्नमणि दादी, नौवां मनोहर दादी, दसवां शांतामणि दादी, ग्यारहवां हृदय पुष्पा दादी, बारहवां गंगे दादी, तेरहवां पुष्प शांता दादी, ईशु दादी, चौदहवां पुष्प शांता दादी, पंद्रहवां संतरी दादी, फिर सोलहवां संतरी शीलेंद्रा दादी, उसके बाद ऑलराउंडर दादी, फिर ध्यानी दादी, संदेशी दादी, कुंज दादी। कितने सारे फोटो। ये खाली हम उनके चेहरे नहीं याद करें, उनके चरित्र हमारे अंदर में आ रहे हैं, क्योंकि सामान्य आत्मा तो नहीं है। पूरी जिंदगी उन्होंने बलिहार कर दी भगवान के ऊपर। कितना त्याग तपस्या उनके जीवन में समाया हुआ था, वो सारा हमारे अंदर समाने लगेगा। हम क्यों बड़ों को कहते हैं हमारे ऊपर हाथ रख दो, क्या औचित्य है उसका, क्या अर्थ है उसका? कि उनके वाइब्रेशन हमारे पास में है। दादियां आती थी, दादियों के पास क्यों हम आकर्षित होते चले जाते थे? क्योंकि कूट कूट के बाबा का ज्ञान उनके अंदर भरा हुआ है। तो एक ये तो खेल बाला है, मन बुद्धि को बिजी रखने के साधन है, लेकिन अपने संस्कारों को बदलने के लिए या मन की एकाग्रता को बढ़ाने के लिए, अपने को बिजी रखने के लिए, अपनी स्थिति को शक्तिशाली बनाने के लिए कुछ तो हमको नया प्लानिंग कराना पड़े, करना पड़ेगा। बिना नवीनता के हमारी प्रोग्रेस नहीं होगी। उसी तरीके से मुरली सुनेंगे, बोर हो जाएंगे। बड़े दादी को हमने देखा है, बड़े दादी जी कभी omshanti उन बगीचे, omshanti उनके अंदर में, तो कभी बगीचे में मुरली क्लास पढ़ते थे omshanti उनके बाहर, कभी बाल उद्यान में मुरली पढ़ेंगे।
और दादी को हम देखते थे एटी, एटी फाइव में उन्होंने शरीर छोड़ा, एटी फाइव एज में, एटी सेवन एटी फाइव। तो एटी टू की एज में भी दादी टांग पर टांग चढ़ा के बैठती थी बिना इसके टेके के, क्योंकि इस ऊपर पहले बड़ी संदली होती थी omshanti उनमें। और हम नीचे बैठे तो हमको भी कहते टांग पर टांग बैठ के चढ़ो, ऐसे चढ़ा के बैठो, अलर्ट रखते थे वो, है ना। दीदी मनमोहनी दीदी सुनते हैं उनके बारे में, कमरों में जाके देखती थी कौन कौन मुरली में नहीं आया, क्यों नहीं आए, क्या कारण है उसका, कारण बताओ। नोटिस जारी किया जाता था, भेजा जाता था किसी को, क्या ऐसी प्रॉब्लम आ गई, कितना बुखार आ गया। जगदीश भाई जी, उनके दिल में तो ऐसे लगता था, ऐसे बोल निकलते थे कि दिल को घायल कर देते थे एकदम। वो तो इतना लास्ट लास्ट में 2001 में शरीर छोड़ने के पहले जो omshanti में उनकी क्लास हुई तो सुनते थे, जब कोई <clears throat> नहीं दिखता था तो बोलते थे दिल करता मैं जाके कमरों में देखूं कि 104 बुखार किसको चढ़ा हुआ है, तो, तो दिल पिघल जाता था एकदम। वो था अपनापन, क्योंकि दिल को तीर चाहिए, स्नेह वाला काम चला गया, अभी चुभने वाला चाहिए कुछ। स्नेह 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 से हम ठंडे हो गए। बाबा ने कहा जमघटों की फांसी से धर्मराज सामने खड़ा अभी, और अंतिम रूप वही है उसका, तो हमें स्वयं का भी धर्मराज बनना है। तो ये थोड़ा हम साइड में चले गए। और मुरली में क्या क्या था, बीती सो बीती। क्यों हम बीती को बीती नहीं कर पा रहे हैं? अर्थात हमने कुछ नई बातें बुद्धि में नहीं रखी हैं, इसलिए बताया ना टाइम ट्रैवल है ना। तो अपनी बुद्धि को बीती सो जो बीती बातें हैं वो क्यों नहीं भूल पा रहे हैं? क्योंकि हमने नई बातें उसमें रिकॉर्डिंग नहीं की हैं, कुछ हमने मनन चिंतन किया है, है ना। जैसे बताया हिस्ट्री हाल के बाद पहुंचे, अभी शांति स्तंभ में चले जाओ। अब शांति स्तंभ में 18 शिक्षाएं लिखी हुई हैं, पढ़ो वहाँ क्या क्या है। याद है किसी को 18 की 18? तो यही तो मधुबन सोन्नति का साधन है, वो करने का। यहाँ तो सोन्नति का इतना साधन है, हम कई दफ़ा सोचते हैं कि सारा कुछ लिखिए, लेकिन फिर भी इतना पूरा होता ही नहीं। इतने, इतना हो मधुबन में खाली ये जितना दीवारों पर लिखा है इतना भी याद हो जाए हो सौभाग्य। मधुबन के जर्रे जर्रे में परमात्मा प्योरिटी के वाइब्रेशन समाये हुए हैं। मधुबन जैसे संसार डिटैच कर देता है। क्यों संसार की विस्मृति हो जाती है यहाँ पर? सृष्टि का आदि पिता यहाँ तपस्या, घनघोर तपस्या की है, साधारण तपस्या नहीं है। वो दादियाँ देखते थे मांगन में बैठे रहते थे, उनके बैठने मात्र से ही वाइब्रेशन ही कुछ अलग होते थे वो। तो सारा काम किसको करना है? ये केवल हमको वर्णन तक सीमित नहीं रखना कि दादी ऐसे थे, मम्मा ऐसी थी, लेकिन उसका क्या, हमने क्या किया? केवल उस स्मृति दिवस पर आकर उनकी शिक्षाओं को केवल सुनाने तक सीमित न रहें, हमें स्वयं में उनको आत्मसात करना है, तो उनका हमें कोई फायदा है, नहीं तो फायदा कुछ भी नहीं है। हर साल उनकी स्मृतियाँ मनाते हैं, मनाते हैं, कितने सालों से मनाते आ रहे हैं। ब्रह्मा के कदमों पर कदम चलना चाहिए। हमारे जीवन में बदलाव कहाँ आ रहा है?
ठोस कदम उठाने पड़ेंगे, कुछ गहराई से हमको सोचना पड़ेगा। जब तक हम अपने, अपने आप से ही, अपने आप से क्रोध करना पड़ेगा, एकदम अपने आप से संग्राम करना पड़ेगा, लोहा लेना पड़ेगा अपने आप से ही, क्योंकि दूसरा कुछ करने वाला नहीं। अगर कोई करेगा भी नहीं तो उसको हम दस बातें सुना देते कि पहले तुम अपना ही देख ले, क्योंकि उसमें ऐसा किसी को कुछ कह नहीं सकते, इसमें ऐसा अभी। तो स्वयं को ही हमको जागृत करना, जागते रहो, जागते रहो, जागते रहो, जागते रहो, तो कुछ बदलाव होगा, तो हमारी उन्नति होगी, तो फीलिंग होगी कि थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन रुक नहीं जाना है, पता नहीं कितना आगे रास्ता तय और है। तो प्रॉमिस करना है। कौन सा प्रॉमिस करना है? बाबा ने कल मुरली में कहा खुश रहना है और खुशी बांटनी है। खुशी जैसी कोई खुराक नहीं, तो खुशी के हमको स्रोत ढूंढने हैं, है ना। ऐसे इक्कीस स्रोत, इक्कीस बातें ढूंढो, कौन कौन सी बातों से खुशी हो सकती है। मनन चिंतन करने से हो सकती है, या जो बाबा से हम मिलन बनाए उससे हो सकती है, ज्ञान बाबा का परिचय देने से हो सकती है, कुछ लिखें उससे हो सकती है, आपस में परिचर्चा उससे हो सकती है, योग के छोटे छोटे अभ्यास करें उससे हो सकती है, स्वमान में रहें, स्वमान लिखें। जैसे हमको बता दिया जाए अभी बैठे बैठे एक सौ एक स्वमान लिखो, तो हमारी बुद्धि में होने चाहिए वो। ऐसा नहीं कि वो लिस्ट भेज दो जी व्हाट्सएप मैसेज आएगा एक सौ एक स्वमान की लिस्ट, और वो इनके वहीं पड़ी रहती है। मांगना नहीं है, ज्ञान भी मांगना नहीं किसी से भी, सब कुछ दे दिया उसने, सबके पास में ही है। हाँ, अपनी प्रोग्रेस करने के लिए हमको एग्जाम्पल मिल जाए, लेकिन तैयार तो अपना हलवा ही करना पड़ेगा। अपनी सब्जी जैसी मर्जी बनाई लेकिन वो स्वाद लगती है, दूसरे ने जितनी मर्जी स्वाद लेकिन कोई ना कोई नुक्स तो हम निकाल ही देते हैं। इसलिए हमको स्वयं को तैयार करना है, कुछ तो करना पड़ेगा। वरिष्ठ भाई बहनें वो इतने लंबे समय से उनकी क्लासों में क्यों इतना ताकत है, क्यों शक्ति है? क्योंकि टाइम ही नहीं वेस्ट किया उन्होंने। आज भी हम सूरज भाई को देखते हैं, डायरी लेके अभी भी बैठे होते हैं बाबा वाले दिन में, अभी भी उनको भी क्या जरूरत है बताओ, लेकिन वो संस्कार पड़े हुए हैं। ऐसे थोड़ी वाणी में जौहर भर जाता है। इसलिए बाबा कहते हैं अपनी गोड़ तो नशा चढ़े, तो नशा है जो ना, ज्ञान का नशा बार बार पीते रहना, बार बार पीते रहना, बिना पानी की, बिना पानी के माना दूसरा मिक्स नहीं करना कुछ भी। नशा उतरता है फिर पियो, उतरता है फिर पियो, कदम थोड़ा लड़खड़ाना चाहिए, बुद्धि रूपी कदम, माना बुद्धि में नशा, एक कपारी खुशी, बाबा जो कहते हैं कपारी खुशी, तो अंदर में ज्ञान का कुछ ना कुछ तो चिंतन चलते रहना चाहिए, चलते रहना चाहिए, चलते रहना चाहिए, तो हमारी थोड़ी प्रोग्रेस होगी। क्योंकि समय ऐसा रहा कि हमारे अपने ही ऐसे कई जन्मों के ऐसे पाप कर्म हैं जो हमारे सामने अभी भी नहीं आए हैं। हो सकता है पता नहीं कौन से मोड़ पर इतने भारी आ, आ पड़ेंगे जो भारी पड़ जाएंगे, लेने के देने पड़ जाएंगे उस समय।
बाबा ने बोला ना, पापों का बोझा बहुत है सिर पर, और उसकी निशानी है कि हम निर्बंधन हैं, हमको टाइम भी है सब जगह से, ज्ञान योग के लिए भी टाइम है, कहीं से कोई समस्या भी नहीं है, और हम meditation में बैठे हैं, नींद आ रही है, अर्थात पापों का बोझा सिर पर है। तो हमको अटेंशन रखना बहुत गहराई से। और उसमें और बहुत सारी चीज़ें हैं, नींद आने के और भी कई कारण हैं, दवाइयाँ भी हो सकती हैं, और दवाइयाँ क्यों खा रहे हैं उनके भी कारण हैं। तो हमको अपनी बॉडी की तरफ भी पूरा ध्यान देना है, हेल्दी रखना है। तो वो तो अलग विषय एक भोजन से संबंधित। वो वाली चीज़ें शरीर में नहीं डालनी है जो उत्तेजित करे शरीर को, क्योंकि शरीर भी पवित्र है, भगवान की अमानत है। ये आंखें भगवान की अमानत है, इन आंखों में भगवान की दृष्टि बसी हुई है, इस बुद्धि में भगवान का ज्ञान है, इन हाथों में भगवान की प्यार की वाइब्रेशन है, उसकी शक्तियाँ इसमें समाई हुई हैं। इसके अंदर उसकी, इस शरीर की रग रग में, नस नस में उसकी शक्तियाँ समाई हुई हैं। तो हमारा एक किस कार्य में लगना चाहिए? बताया ना, बाप समान कर्तव्य क्या है टीचर्स का, तो वो हम उस कर्तव्य में कर रहे हैं, उस कर्तव्य में हम अग्रसर हैं, उसमें बिजी हैं, वो हमको देखना है। और क्या स्लोगन कौन सा बताया बाबा ने? बोला एक स्लोगन पक्का लगा दो मस्तक पर, वो स्लोगन है जो प्रॉमिस है उसी को स्लोगन बता दिया। खुश रहना है और खुश करना है। एक संकल्प, बाप दादा को यही संकल्प आता है, क्या इस बात में एवरेडी हो तो बीस बात में भी एवरेडी हो, कौन सी? हाथ उठाने में एवरेडी है, अब दूसरी बात में भी एवरेडी हो, कौन सी? हाँ जी, याद करने में। त्याग, कौन सा त्याग है? तो त्याग वाली बिल्कुल ठीक बोला, लेकिन त्याग किसका? विकारों का और कमजोरियों का त्याग। अपनी कमजोरियों को यहीं छोड़ के जाते हो। ये एक ही होमवर्क है, एक लिस्ट बनानी है कि मेरे में कौन कौन सी कमजोरी है, क्योंकि जो कमजोरी को हम स्वयं जानते हैं दूसरों भले बताते रहेंगे, दूसरे भी हमारी बहुत कमजोरियां निकालते रहते हैं, निकालनी भी चाहिए वो, लेकिन जो कमजोरियां हमको मालूम है वो तो उनको भी नहीं पता है। जब उनको पता चलेगा तो वो तो बोलेंगे तो और ही खतरनाक है, हम तो कम ही समझा हुआ था <laughs> अब पता चला कि इसके मन में क्या क्या चलता रहता है, है ना। बाबा माना अगर हमारे अभी दिमाग को खोल के देखा जाए अंदर में क्या क्या भरा पड़ा है तो पता चलेगा यार ये तो बहुत खौफनाक आदमी है, इसके जैसा तो कोई है नहीं है। बाहर से तो बड़ा चिकने चुपड़े लगते हैं, लेकिन अंदर से कितना खतरनाक है। तो हमको स्वयं की जांच देखनी है, अपनी कमजोरियों की लिस्ट बनानी है और यहीं जला के जानी है।
मधुबन जैसा स्थान कहीं नहीं मिलेगा। और ये बाबा ने कहा कल की मुरली में था, लास्ट लाइन में, यहाँ फुर्सत मिलती है तो क्या करना चाहिए बच्चों को? विचार सागर मंथन यहाँ अच्छा हो सकता है मधुबन में। और जो यहाँ आदत डालेंगे ना वही घर में पड़ जाएगी आदत। नई आदत तो जो हम यहाँ आदत डाल रहे हैं उसी आदत को वहाँ कायम रखना है। लेकिन स्मृति में जो बाबा ने कहा इमर्ज करो रात को, और सवेरे उठते याद करो कोई है इमर्ज या मर्ज हो गया। अगर मर्ज हो गया तो कोई टेंशन नहीं लेनी उसकी, फिर से इमर्ज कर देना। हाँ, फिर से उमंग उत्साह से तैयार हो जाने का। अगर हम कभी असफल भी होते हैं ना तो उसकी टेंशन नहीं लेनी है, नहीं तो टेंशन में और ही हम कमज़ोर हो जाते हैं। जो बीत गया सो बीत गया, उसको क्या कर सकते हैं अभी। अगर गुस्सा हो ही गया अब कर भी क्या सकते हैं बाद में, कुछ नहीं कर सकते ना, उसको छोड़ देने का, काम खत्म हो गया। और ही खुश होना कि जो होना था वो हो गया, गुस्सा खत्म हो गया, और ही बोझ हल्का हो गया अभी, तो उसमें हमको टेंशन नहीं लेनी है। और सेवा की तैयारी, कौन सी सेवा? संसार में टेंशन बहुत बढ़ने वाला है, तो उस टेंशन से आत्माओं को मुक्त करने के लिए स्वयं को हर प्रकार की टेंशन से मुक्त करना है। ब्राह्मणों को भी बहुत टेंशन होता है, पुरुषार्थ का भी बहुत टेंशन है, क्योंकि ये हम पुरुषार्थ का टेंशन, योग लगाने का टेंशन होता है।
जब भाई जी ब्राह्मणों को इतना टेंशन है तो जो गृहस्थ परिवार में रहते हैं जो उनकी क्या हालत होगी?
उनकी अच्छी होगी, उनको टेंशन कम है। सवेरे रात को हम चर्चा कर रहे थे, बोला कई बारी तो इसीलिए चिंता होती है कि हमको चिंता क्यों नहीं है। तो वहाँ हमके हमें घर में भी पहले तो गृहस्थ को गृहस्थ समझना ही नहीं है, थोड़ा ही भी वहाँ चेंज करना, अपने विचारों को चेंज करना है। जो बाबा कहते हैं ट्रस्टी हैं या सेवा केंद्र है वो, है ना। जैसे यहाँ भी है, अब मधुबन में है, भले हम यहाँ घर में नहीं रहते लेकिन गृहस्थी तो हैं ये भी एक हिसाब से। यहाँ तो बहुत बड़ा परिवार है, यहाँ तो कितने भाई बहन रहते हैं, स्वभाव संस्कार सबके अलग अलग हैं। अच्छा, सेवा भी करनी पड़ती है। अच्छा, घर में क्या करते हैं, बाहर नौकरी करते हैं या बिजनेस करते हैं, काम तो वही है, यहाँ सेवा कर रहे हैं। तो वहाँ अपने मन को, मन के संकल्पों को चेंज करना है कि ये मुझे सेवा के लिए मिला हुआ है, अमानत है भगवान, ये परिवार भगवान की अमानत है, ये हमारे बच्चे नहीं हैं। तो हमारा, हम उससे हमारा मोह नष्ट होता जाएगा और जो उनके प्रति जो हमारी ऊंचा दृष्टिकोण चाल आरंभ हो जाएगा तो उनके अंदर भी प्योरिटी के वाइब्रेशन, शक्तियों के वाइब्रेशन, परमात्मा प्यार के वाइब्रेशन भरते जाएंगे। घर को तो घर समझना नहीं है, अब घर तो रहा ही नहीं हम इस संसार में। बाबा ने कहा तो हम टेम्परेरी हैं इधर, घर तो हमारा असली ऊपर ही है, आज ही था, आत्मा तो है ही शांत स्वरूप, संसार में शांति मांगते हैं लेकिन वो स्मृति भूल जाते हैं, तो शांति मांगने की जरूरत नहीं है, अपने आप में स्थिरता आ जाएगी वो। तो घर को घर समझना नहीं आज से, कैंसल। क्या समझेंगे, मधुबन है ये। घर के जितने भी कमरे हैं नाम चेंज कर देना उनका, ये शांति धाम है, ये तपस्या धाम है, ये किचन वाला दूसरा है, ये सुख धाम है, वहाँ से भोजन मिलता है ना, है ना। माता जी पका रहे हैं, लक्ष्मी जी रोटी पका रहे हैं, चेंज कर देना, बोलना नहीं किसी को, मन ही मन, मन ही मन करना।
तो चेंज कर देना सारा मधुबन घर को, तो घर समझना नहीं अभी, चेंज कर देना वो। और ज़्यादातर अगर वो समझो कोई ज्ञान में इतने नहीं भी चलते हैं तो थोड़ा बांस में कम बिताओ, थोड़ा बाहर निकल के वाइब्रेशन देना उनको, धीरे धीरे बदलेंगे। और बाबा ने बोला आखिर हट्टी तो एक ही है, जाना कहाँ उनको, इतना तो पता ही है ना सबको, हट्टी तो एक ही है, कहाँ जाएंगे आखिर। और वैसे भी देखा जाए लंबे समय से संसार के जितने भी संस्थाएं या जितने भी बड़ी बड़ी हस्तियां हैं, सबका ध्यान किधर जा रहा है अभी? brahmakumaris की तरफ, brahmakumaris की तरफ जा रहा है अभी। भले कुछ उल्टी सुल्टी बातें भी सुनने में आती है, लेकिन फिर भी जाता अंत में brahmakumaris की तरफ ही है, क्योंकि पता होता है बड़ी संस्था है तो बड़े परिवार में कुछ होता भी रहता है, कोई बड़ी बातें नहीं है। हाँ जी, हाँ खींच रहे हैं अभी, और खींचेंगे, आप तैयार हो जाओ अभी, और खींचेंगे अभी तो। एक एक बच्चा चुंबक है, शक्तिशाली चुंबक बनेगा, रूहानियत परत चुंबक। हाँ जी, म्यूजियम है, चलता फिरता म्यूजियम है, चलती फिरती प्रयोगशाला है, चलती फिरती लाइब्रेरी है। एक एक बच्चा चलता फिरता क्या है, और लाइट हाउस माइट हाउस है, मास्टर गॉड। हाँ हाँ, एक मुरली में है तुम मास्टर भगवान हो, है ना। एक बार यहीं क्लास चल रही थी मुरली मधुबन निवासियों की, तो रतन दादी जी क्लास करा रहे थे, तो पूछा गया कि बाबा ने मुरली में सबसे बड़े से बड़ा टाइटल कौन सा दिया हुआ है, तो बताया मास्टर सर्वशक्तिमान, लेकिन सबसे बड़ा टाइटल दिया मास्टर परमात्मा। तो कोई मानने को तैयार ही नहीं हुआ। हम दो चार लोगों ने बोला, फिर उन मुरली की डेट दिखाई, तो माना हम वो बुद्धि में वो मुरली की बातें स्मृति में नहीं रहती हैं, दूसरी दूसरी बातें रहेंगी। मास्टर परमात्मा, बाबा ने कहा तुम बच्चे मास्टर परमात्मा हो, तो थोड़ी देर ऊपर बैठ जाना परमात्मा के पास ही, थोड़ा सा बाजू में बाबा से थोड़ा सा खिसका देने का उधर, और पास में बैठ जाने का उधर, देखना उधर कैसे वो साक्षी होकर देख रहा है संसार को, कोई लेप शेप नहीं है उसके ऊपर। हमको भी वही अवस्था अचीव करनी है। तो वहाँ बैठना, उसके पास में बैठना, उसको थोड़ा पकड़ना, स्पर्श करना है। बाबा इस बिंदु बिंदु कैसा कैसा लग रहा है, स्पर्श करना, उसको पकड़ना, थोड़ा पकड़ के ले आना ऊपर से नीचे, है ना। थोड़ा दिल में समा देना उसको, आंखों में समा देना, थोड़ा मुख में, मुख में जैसे कृष्ण क्या गोला दिखता था ना, तो बाबा को थोड़ा मुख में रख लो, क्या फर्क पड़ता है, उसको चूसते रहो, एकदम मीठा मीठा लगेगा, मीठे बन जाएंगे। है जी, हाँ खा जाऊंगी, तो हम तो केवल चूस ही रहे, खा तो नहीं रहे, <laughs> हम तो केवल चूस ही रहे उसको। तो ऐसे रमणीक ज्ञान है, लेकिन इसको रमणीक बनाना पड़ेगा तो जीवन में मजा आएगा। फिर भी करते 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 फिर भी उदासी आ सकती है, बड़ी बात नहीं है, क्योंकि लंबे इसमें से हिसाब था, पता नहीं कब किस मोड़ पर सामने आ जाए। हाँ जी, तिरसठ जन्मों का है, हाँ तिरसठ जन्मों का है। तो ऐसे ज्ञान से बहुत सारी बातें हैं।
मास्टर
हाँ जी बिल्कुल, सारे टाइटल उसने हमारे में पहना दिए। लास्ट में माला पहना है ना बाबा ने याद प्यार में, तो माला पहन के रखनी है हमको। बाबा कहते तुम बच्चे मेरे सिर के ताज हो, नयने के नयनों के नूर हो, है ना, दिल तक तनशीन हो। तो ये सारे टाइटल हैं जो हमको इस संसार से विरक्त कर देते हैं, इस संसार से वैराग दिलाते हैं, बाबा के नज़दीक लेके जाते हैं। शक्ति बढ़ती है आत्मा में, आत्मा एकाग्रता बढ़ जाती है, जीवन में खुशी बढ़ जाती है। तो ऐसे बहुत निर्विघ्न हो जाता हमारे जीवन। टीचर के साथ मुलाकात निर्विघ्न, क्या ड्यूटी है? निर्विघ्न बनाना। ऐसा सर्टिफिकेट अभी तक किसी ने दिया नहीं। पहले बाबा ने बहुत सारे महिमा कर दी, लेकिन बाबा ने कहा ये भी अभी बाप दादा की चाहना पूरी करो, निर्विघ्न। तो हमारे जीवन में कौन कौन से विघ्न है, या घर परिवार में कौन से विघ्न आ रहे हैं, और घरों में जो हम रहते हैं तो थोड़ा हमको एडजस्ट होके चलना है। वहाँ अपना ऐसा नहीं कि हमको ज़्यादा दिखाना हम ज्ञानी है, नहीं, बहुत एडजस्ट होके चलना पड़ता है। उनका भी सुनो, उनके साथ भी समय बिताओ, उनको घुमाओ फिराओ, उनको खिलाओ पिलाओ, थोड़ा उनका सुनेंगे ना, धीरे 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 फूक चूहा जैसे बाबा कहते फूक मार मार के खून निकाल देगा, तो हम उनको फूक मार के उनका भी खून निकाल देंगे। जैसे एक बार क्या हुआ कि हमारे पिताजी, वो तो फिर बहुत लंबा एक्सपीरियंस है, तो ट्वेंटी थ्री एज थी उस समय, बहुत पहले की बात है, नाइन्टी फाइव की। तो पिताजी कहते तेरी शादी तो मैं करके छोड़ूंगा। तो मैं बोला आप लिख के ले लो, मैं आपकी शादी करवा दूंगा भगवान से। तो पिताजी हमारे पीछे बहुत पड़े रहते थे, बहुत पड़े रहते थे। हमारे बारह रिश्ते किए उन्होंने, और हम पिताजी के सामने कभी बोलते तक नहीं थे, क्योंकि पुरान पुराने जो लोग होते थे वो बहुत खुराफाती भी होते थे, और खुर्रात खुर्रात जिसको कहते हैं, माना संस्कारों के लिए, अच्छे संस्कारों के लिए। अगर स्कूल में मार पड़ी और घर में पता चला तो घर में भी मार पड़ेगी, तो घर में बताने का ही नहीं। तो ऐसे उन्होंने बारह रिश्ते किया, और कई जगह मार पिटाई भी कर दी हमारी लड़की वाले को घर में ही, लेकिन हमको कोई भी महसूसता नहीं हुई। आखिरकार पिताजी यहीं पहुंच गए, तो मैं बोला हम अभी आपकी शादी होगी कि नहीं होगी, बदल के नहीं बदल गए। तो जिसका साथी भगवान उसको क्या करेगा आंधी और तूफान। और जीवन में विघ्न आते ना, मजा आता है उसमें। बिना बिना विघ्न के जीवन जो है ना नीरस लगेगा। विघ्न आने ही चाहिए, विघ्न आ रहे हैं हमारे जीवन हम आगे बढ़ रहे हैं। जिसके जीवन में विघ्न नहीं है माना हमारी यात्रा रुकी हुई है, यात्रा मैंने वहीं ख़त्म कर दी है। तो विघ्न तो आने ही चाहिए, विघ्न तो हमारा एक लॉटरी की तरह है, हैं जी, उन्नति का साधन है, तोहफा है वो तो, वो तो एक गिफ्ट के तरह मिलते हैं। तो विघ्नों को आने देना, खुशी खुशी विघ्नों को ही खुशी खुशी पार करने का। विघ्न तो आएंगे क्योंकि हमारे कर्मों का हिसाब किताब जो भी कुछ हो वो तो आएगा आएगा ही। या रोक दो के क्रॉस करो।
सतयुग में क्या करेंगे? सतयुग में तो कुछ
हाँ कुछ करना ही ना वहाँ, लेकिन वहाँ का बाबा ने पूरी तरह बताया नहीं अभी तक, बहुत सारे रहस्य बाबा ने छिपाए हुए हैं, वो तो वहाँ जाके पता चलेगा। <laughs> हाँ, बहुत सारे रहस्य अभी रहस्य ही रह जाएंगे और वो रहस्य ही रहने चाहिए, क्योंकि अगर हमको पता चलेगा तो हम उसी में उलझ जाएंगे। जैसे बोलते हैं कृष्ण का जन्म हो गया, अच्छा हो भी गया तो हम क्या कर लेंगे, क्या कर लेंगे अभी, कुछ नहीं। तो बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो हम हमारे काम की हैं, जो हमारी उन्नति करती हैं, हमें हमारी प्रोग्रेस ग्रोथ करती हैं, हमारी खुशी का संचार करती हैं, उन बातों को हम पकड़ के आगे बढ़ते रहना है। omshanti.
तो अच्छा रहा मुरली रिवीजन, बहुत अच्छा। एक हाथ हिलाकर पुनः पुनः धन्यवाद, <laughs> आभार, शुक्रिया। कल बाबा ने भी अच्छी एक्सरसाइज कराई ना, दो दो हाथ उठाने की, तो आज दो दो हाथ उठा लिए।